हेलो गाइज वेलकम तो प्रिटी एक्स्प्लेइन आज मैं एक्स्प्लेइन करूंगी एफ और थाई वर्जन का एपिसोड 6 स्टार्इंग से पहले अगर आप ने इसका पार्ट नहीं देखा तो लेंग डिसकेट समय है वहां जाकर आप देख सकते हैं तो चलेए स्टार्ट करते हैं अब तक हमने देखा ताइम अनौंस कर देता है कि गोरेया उसकी गल्फिंड है कोई भी अब उससे पंगा नहीं ले स आगे वो टीया को अपने पास बिलाती है और उसे पूसती है कि थाइम के स्कूल में सब कुछ ठेक चल रहा है या नहीं वहाँ कुछ गरबर तो नहीं है ना टीया उनको कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है थाइम ने स्कूल को अच्छे से संभाल रखा है वो हर चीज को अच्छे से मैनेज कर रहा है अब उसकी मॉम उसे कई पिक्चर्स दिखाती है तो थाइम और कोरेया की थी और पूछती है क्या तुम इस लड़की को जानती हो मुझे सच सच बताना तीया वो पिक्चर्स देखकर कहती है ये तो बस नॉर्मल से पिक्चर्स है थाइम किसी ने किसी की हैल्प तो करता रहता है मैं इस करल को नहीं जानती तब ही वो अगले पेस पर देखती है कि वहाँ उसकी और कोरेया वाले पिक्चर्स भी होती है वो अब समझ जाती है कि उसकी मॉम को थाइम कोरिया और उसके बारे में सब कुछ पता चल चुका है वो अब किसी को भी नहीं चोड़ेगी अब उसकी मॉम से कहती है ये लड़की थाइम के को जादा ही पास नहीं आ रही तुम आज ही थाइलेंड वापस जाओगी और तुमें थाइम और गोरिया के किस्से को खत्म करना है जिस چीज को जहां होना चाहिए वहाँ उसे सैट करके आना थाइम की मॉम बहुत कॉल्ड हर्टिए है वो गोरिया को उसकी गरीबी से जज़ कर रही होती है वो नहीं चाहती कि गोरिया और थाइम साथ हो और कोई मीडल क्लास करल उनकी फैमिली का मैंबर बने वो टिया को कहती है याद रखना मुझे थोड़ी सी भी चेंजिस पसंद नहीं है सब कुछ मेरे हिसाब सी मेरी मटची से चलना चाहिए आगे हम गुरिया को देखते हैं जो फ्लावर सोप पर होती है वहां उसके ओनर उसे प्यार से कहते हैं तुम्हें पता है ना टूले फ्लावर फर्स्ट लव का सिंबल होता है जो सबसे जदो रोमैंटिक होता है फर्स्ट लव में बहुत पीन, बहुत सी यादे और रोमैंस होता है जो गोरेया तुम पर बिल्कुल सेट हो रहा है क्योंकि रैन तुम्हारा फर्स लफ अब वापस आ चुका है उसके ओनर और कैनिंग कोरेया को बहुत टीज कर रहे होते हैं लेकिन कोरेया बहुत ही कन्फियूज थी वो उनको बताती है कि रैन अप पहले जैसे नहीं है हम देखते हैं जब रैन स्कूल में आया था वो गोरेया से कुछ ज़्यादा ही प्यार से बात कर रहा था और कह रहा था कई मैंने ज़्यादा देर तो नहीं लगा दी गोरेया उसके बेहेव से बहुत कन्फियूज हो गई थी और दाइम रैन को रोकते हुए कहता है जादा मत सोचो गोरेया अप मेरी है ये मेरी गलिफर्ण है और गोरेया थाइम से फिर से कहती है मैं तुम्हारी गलिफर्ण नहीं हूँ तुम दूसरों को confuse मत करो रैन को रेया को congratulate करता है और कहता है चिंता मत करो मैं तुम्हारे और थाइम के लिए बहुत खुस हूँ अब इस सारे friend यानि effort पार्टी करने चले जाते हैं रैन का behave पहले से बहुत change लग रहा था इसलिए गोरेया उसी टाइम से रैन के लिए पर रहसान थी वो कैनिंग को कहती है मैं क्या करूँ मैं उससे मिलना चाती हूँ पूछना चाती हूँ कि उसका सफर कैसा था वो अब ऐसा behave क्यों कर रहा है कैनिंग उसे एक idea देती है कि तुम रैन से उसके हैंकी देने के बहाने मिल सकती हो और जान सकती हो कि आखिर उसके साथ हुआ गया है वो पहले से अलग क्यों लग रहा है अब गोरेया अपने फोन में देखती है कि एफ़र के सारे मैंबर पार्टी करने में लगे हैं उनके बीच रैन भी था और वो भी गल्स के बीच इंजोई कर रहा था ये पहली बार था कि रैन इतना बदल गया गोरेया तो सूच में पर जाती है कि रैन इस हद तक कैसे जा सकता है कहां वो गल्स से पार्टी से इन चीजों से दूर रहता था लेकिन अब वो अलगी इंसान है वो रहन को वहाँ देखकर बहुत हैरान थी तब ही उसका फोन बंद हो जाता है किनकि गोरिया का फोन बहुत पुराना और टूट पी चुका है अब आगे गोरिया अपने स्कूल के असेमली में होती है वहाँ वो बहुत ही परिशान देख रही थी किनकि उसका फोन अभी तक बंदी था स्कूल के प्रिंसिपल वहाँ स्पीज दे रहे थी तब ही वहाँ आवाज आती है कोरिया मेरी गर्फेंड मीटिंग हॉल के साइड में जल्दी से मुझसे मिलो गोरिया ये सुनकर हैरान थी तब ही वो देखती है कि थाइम सब के सामने स्टेज पर ये सब बोर रहा है सारे स्टूरेंट्स की नजर कोरिया पर थी अब थाइम कहता है तुम्हें सुनाई नहीं देता देखो प्रिंसिपल को तुम वेट मत कराओ उने भी अपना काम करना है जल्दी से मुझसे मिलने हो गोरिया ये सब सुनकर बिल्कुर सॉच्ट हो गई थी कि थाइम उसे मिलने के लिए कुछ भी घः सकता है उसे लोगों के सौच से फरक नहीं पड़ता अब गोरिया थाइम से मिलने जाती है वहाँ थाइम गोरिया को डाटते हुए कहता है तुमने मेरे कॉल्स क्योंने उठाए तुम्हें पता भी है मैंने तुम्हें कितने कॉल्स किये हैं जर्द देखो मेरे फॉन को 83 कॉल्स और तुमने एक बार भी कॉल नहीं किया अब गोरिया कहती है इसमें मेरी गलती नहीं है मेरा फॉन पहले से खराब है तुम मैं क्या करती अब थाइम कहता है डॉन्ट वरी मैं तुम्हारे लिए एक फॉन लाया हूँ वो कॉरिया को एक सैल फॉन देता है लेकिन कॉरिया लेने से मना कर देती है थाइम कहता है तो मैं यह लेना ही होगा मुझे यह बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब तो मेरा कॉल नहीं उठाती आगे वह कहता है अगर तुम यह फोन नहीं लोगी तो मैं यह फोन फ्लॉर पर रख दूँगा तब देखना कोई दूसरा इंसान इस फोन को तोड़ देगा या ले लेगा अब कॉरिया को उसके जिद के आगे जुकना ही पड़ता है और वो फोन लेने के लिए मान जाती है अब थाइम उसे कहता है इस सैटरेडे को हम फिर से डेट पर चलेंगे तयार रहना इस पर यह एफ फोल के डिजाइन का होगा गुरिया उसे मना करने लगती है कि मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाने वाली पर थाइम उसके एक भी नहीं सुनता और कहता है मैं तुम्हारी कोई भी बात नहीं सुनने वाला तुम्हें मेरी बात माननी होगी और हम दोनों साथ में सेरेड़ो को डेट पर जरूर जाएंगी मैं तुम्हें कोल पर टाइम और जगे बता दूँगा और वो कैविन से बात करते हुए वहाँ से जाने लगता है और कहता है तुम आज भी टैरिस पर छुपने आती हो तुम बिल्कुल नहीं बदली अब गुरिया उसे कहती है मुझे विश्वास नहीं था कि तुम यहां आओगी पता नहीं मुझे तुम पहले से अलग लग रहे हो क्या तुम अब ट्रोइंग नहीं करती रैन उसे कहता है मेरा स्केचबुक खोड़ चुका है इसलिए मैं ट्रोइंग नहीं कर रहा आगे वो पूचता है तुम्हे थाइम के साथ डेट पर कैसा लग रहा है क्या वो तुम्हें अच्छे से ट्रेट करता है गुरिया कहती है थाइम और मैं कोई भी डेट नहीं कर रहे सब हमें गलत समझ रहे हैं मैं उसके साथ किसी भी रिलेशनशिप में नहीं हूँ अब रैन कहता है कोई बात नहीं हम फ्रेंट्स तो रहेंगे गुरिया कहती है हाँ हम हमेसे फ्रेंट्स रहेंगे तभी रेन उसे प्यार से कहता है अगर तुम चाहो तो हम फ्रेंडशिप से आगे बढ़ सकते हैं यानि हम दोनों भी डेट कर सकते हैं वो भी किसी को बिना बताए यानि थाइम से चुपकर मुझे थाइम से कोई प्रॉबلم नहीएं गोरिया थे सुनकर सौक्ट हो जाती है वो सुच्टी है रेन कैसे बैकी बैकी बाते कर रहा है तब ही रेन उस पर हसने लगता है वो कहता है मैं तो मशाख कर रहा दा क्या तुमने सच मान लिया था गोरिया बहुत कन्फियूज हो चुकी थी वो उसके हैंके उसे वापस करती है और वहाँ से जाने लगती है रैन उसे कहता है मुझे विस्वास नहीं हो रहा तुम ने इसे अब तक संभाल कर रखा था आगे वो कहता है हमें किसी भी कीमती चीज़ का देर से रियलाइस क्यों होता है कहीं मैंने जादा देर तो नहीं करती कहीं मैंने किसी को खो तो नहीं दिया वो इंडिरेकली गोरिया से कह रहा था कि मैंने कहीं तुम्हें खो तो नहीं दिया रैन को भी गोरिया से प्यार हो गया था इसलिए वो कह रहा था कि सायद मैंने देर कर दी, तुम थाइम के पास चली गई, पर कुरिया तो बहुत कन्फियूज हो चुकी थी, वो फ्लावर सोप पर होती है, वहाँ उसके ओनर कहते हैं, वो तुम्हें इंडिरेकली सुड्यूस कर रहा था, पर मैं तो बूढ़ा हो मैं तो तुमसे बहुत चैलिस हूँ, दो दो लड़के तुम्हारे प्यार में पागल हैं, पहला रैन, वो जब भी तुम्हारे पास आता है, तुम्हारे दिल की धड़कने तेज हो जाती है, और दूसरा थाइम जो तुम्हें किसी चीज से परिसान करता रहता है, लेकिन द कैनिंगों से कहती है, मेरे पास एक आइडिया है, मैं अपने बॉइफन टैशला के साथ इस सैटेड़े को जू घूंने जा रही हूँ, अगर तुम चाहो तो तुम भी थाइम के साथ आ सकती हो, हम दोनों वहां साथ में रहेंगे, तो थाइम तुम्हें जादा परिसान नह मेरे साथ और कोई डेट पर जूम में घूमने जाता है क्या, वो भी एनिमल्स के बीच में, मैं ऐसी जगह कभी नहीं जा सकता, कैविन मेथल्स्टोन की बाते सुनकर एंटरेटेन हो रहे थे, और कह रहे थे, इनकी फाइटिंग कभी खतम नहीं हो सकती, हमेशा लड़ते र प्यार से बात करो, क्या पता वो मान जाए, और ये बबल से तुम्हारा गुस्सा उतारने में हैल्प करेगा, अब थाइम उसे कहता है, मैं तुम्हारे साथ चल सकता हूँ, लेकिन तुम्हें एक चीज करना होगा, गोरिया पूछती है, क्या, थाइम कहता है, मैं जो थैस रहे थी, पर गोरिया बहुत ही गुस्से में थी, उसे ना चाहते हुए भी ये सब कहना पड़ रहा था, अब लाश में थाइम कहता है, मेरे लिए म्याउ म्याउ करो, गोरिया अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए बोलती है, म्याउ म्याउ, ये सुन थाइम को कोई पसंद नहीं है अब र дужеौन को कहता है अगर तुम गोरिया के साथ नहीं जाना चाथे तो मैं जा सकता हूं वैसे अगोство स्थीए भोगुए हुए बहुत दिन हो चुके हैं पर थामने कृता है डोंट बाहूरे मैं को न९ हो किता क्ला हुगा आ झाला जाए ना अब आगे वहाँ थाइम के सिसर टिया आती है जो गुरिया को साथ में लेकर जाती है गुरिया उनको थाइम के बारे में सब कुछ बताती है और कहती है पता नहीं अब थाइम मुझे कितना परिशान करने वाला है मुझे तो अभी से ही डर लग रहा है टिया उसे समझाती है क किनके उसके मम उनके साथ कुछ भी कर सकती है वो उनको साथ में नहीं देखना चाती और यहाँ टीया अपने मॉम का ओर्डर नहीं मानती वो तो कोरेया को time के साथ आगर बढ़ने के लिए कहती है अब कोरेया टीया से रैंस के बारे में discuss करती है कि पता नहीं, वो अब पहले से चेंज हो चुका है, क्या ये सही है? टिया उसे समझाती है, ये तो नॉर्मल से चीज है, टाइम के साथ कोई भी बदल जगता है जैसे आज थाइम को देखो, जबसे तुम थाइम की लाइफ में आई हो, वो बहुत बदल जुका है, वो दूसरों की फिलिंग समझने लगा है मुझे पता है, ये तुम्हारे लिए थोड़ा टफ है, क्योंकि तुम इन सब चीजों से पहली बार गोचर रही हो लाइफ में कई टास्क ऐसे आएंगे, जो तुम्हें बदल भी सकते हैं, तुम पर कई अफेक्ट करेंगे, लेकिन तुम्हें डरना नहीं है याद रखो, दुनिया में सबसे पावरफुल चीज है लव, इसे तुम किसी भी ट्रॉबल से बाहर निकल सकती हो गुरिया कहती है, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, और बागी थाइम अगर मुझे बुली करेगा, तो उसको ताब टीज करीद होगी टीया कहती है, आफकॉस, मैं उसे जरूर लेसन सिखाऊंगी, यानि पनिसमेंट डूंगी टीया और गुरिया वहाँ अपनी सारी फिलिंग डिसकस कर रहे थी, किनकि वो दोनों बहुत अच्छे फ्रेंट्स बन चुके हैं अब गुरिया उनकी कार से रास्ते में उतर जाती है, वो अपने फोन में कैनिंग का मैसेज देखती है, जिसमें उसने लिखा था, कि हम सैटरेड़े को एक बज़े जून में जाएंगी अब गुरिया देखती है, रैन हमेशा कितर है, डिस्पले बोट पर मीरा की फोटो देख रहा है, वो मीरा के लिए बहुत सैट दिख रहा था अब गुरिया रैन के पास जाती है, और उसे पूछती है, क्या तुम मुझे ससस बताओगी, तुम्हारा फ्रेंस का ट्रिप कैसा रहा रैन कहता है, जैसा तुमने सोचा होगा, फ्रेंस जैसा सुन्दर दिखता है, वैसा ही ट्रिप था गोरिया कहती है मैं मीरा के बारे में पूचाई हूँ क्या वो तुमसे मिली थी रैन उसे प्यार से कहता है तुम मेरे कितनी चिंता कर रही हो वैसे मैं मीरा से मिला था वो मुझे देखकर खुश भी थी और तुम्हारा थैंक्स तुमने मुझे वहाँ जाने को कहा मुझे उस problem से सामना करने की हिम्मत दी मैं भी इस बात से बहुत खुश हूँ कि मैं उस problem से भागा नहीं बल्कि उसका सामना किया गोरिया हैरानी से कहती है क्या सच में तुम खुश हो अंदर से तो रैन बहुत उदास लग रहा था मीरा और उसके बीच क्या हुआ है फ्रेंच में मीरा ने उसे क्या कहा यह सब रैन गोरिया को नहीं बता था वो गोरिया से पूशता है तुम अपनी लाइफ के बारे में बताओ क्या सब कुश ठीक है गोरिया कहती है बलकु नहीं हमेशा कि देरा boring अब रैन कहता है नहीं यह सच नहीं है अब तुम्हारी लाइफ पहले से बदल चुकी है तुम्हारी लाइफ कलरफुल होने लगा है अब रैन उसके सूज को देखता है गोरिया ने अपने सूज को अच्छे से टाय नहीं किया था रैन उसे ठीक करता है और कहता है तुम नहीं बदली तुम्हारी हैबिर्स आज भी सेम है क्या तुम सच में पहले जैसे हो किनकि अब मैं पहले जैसे नहीं हूँ रैन फिर से गोरिया को इंडारेक्ली अपने दिल की बात कह रहा था कोरिया ये सुनकर अंदर से बहुत खबरा जाती है उसकी बस भी वहाँ आ चुकी थी वह वहाँ से जाने लगती है लेकिन जाते समय गोरिया का सैल फॉन रास्ते में गर जाता है जिसे रैन देख लेता है वो उसे अपने पास रख लेता है अब गुरिया अपने घर पर थी वो रैन और थाइम दोनों के कारण पर रिशान दिख रही थी तब ही माँ उसके ब्रदर राता है थाइम ने गुरिया से बात करने के लिए उसके फॉन पर कॉल किया था थाइम उसे फूचता है तुम इतनी टैंस क्यों हो मैरा कॉल क्यों ने उसे अफ़ाए अब गुरिया अपना फόन चेक करती है उसे हसास होता है कि फौन जरूर रास्ते में गिट चुका है जब वो रास्ते में रैन से मिली थी वो थाइम को कहती है साध मेरा फ़न फ़ावर सोप में रहे गया थाइम कहता है मुझे तुम पर सक हो रहा है क्या तुम सच कह रही हो गुरिया उसे ये नहीं बताती कि वो रैन से मिली थी बल्कि कहती है मैं तो फ्लावर सौप से सिदा घर पर आई हूँ मैं कहीं भी नहीं रुगी थी ना किसी से मिली थी अब थाइम कहता है चलो कोई बात नहीं अब ये बताओ हम जो किस टाइम जाने वाले हैं गुरिया उसे वहां जाने का टाइम बताती है और कहती है प्लीज अगर मैं लेट हो जाऊं और कल बारी सा जाए तो वहां भीगने मतलग जाना किसी जगे पर बैट जाना जहां तो मगिले ना उपाओ थाइम कहता है तुम्हे ताइम पर आना ही होगा नहीं तो मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं तुम्हें लेट होने की किमत तो चुकानी होगी आगे गुरिया अपने ब्रदर से पूछती है तुम्हें ये नया फोन कहां से मिला उसका ब्रदर कहता है ये मुझे थाइम ने दिया मुझे क्या मॉम डैट को भी दिया है गुरिया ये सुनकर चोक जाती है वो और भी ज़्यादा परिसान होगी थी कि थाइम मेरी और मेरी फैमली की इतनी केर क्यूं कर रहा है वो हमेसे ग्रेजिस तिंग करता रहता है अब पता नहीं कल क्या होगा आगे हम रैन को देखते हैं जो प्रिंटिंग कर रहा होता है लेकिन वो बहुत ही उदास है और किसी चीज़ से बहुत परिशान होता है तब है वहाँ थाइम आता है वो जिव में कुरिया के साथ जाने के लिए बहुत ही एकसाइटर था वो रैन से पूछता है मुझे बताओ एक नॉर्मल इंसान कैसे कपले पहनता है मुझे कौन सी ड्रेस पहनने चाहिए ये ग्रिन वाली या वाइट वाली थाइम ड्रेस के लिए बहुत ही कन्फियूसा वो कभी विंटर की तो कभी समर के कपले चूछ कर रहा था रैन उस पर हसने लगता है और कहता है तुम सच में बहुत ही एकसाइटर हो कुरिया के लिए कितने सीरियस हो थाइम उसके पास जाता है और कहता है तुम्हें क्या हुआ है जब से तुम फ्रांस से आए हो तुम्हारे चेहरे पर स्माइल मुस्किल से ही आती है तुम्हारे साथ कुछ तो हुआ है जिससे तुम बहुत परिशान हो लेकिन तुम अपनी परिशानी किसी को क्यों नहीं बता रही पर रैन उसे कुछ न तुमने देख लिया किको एवा holy-cash मैं आभया कि मुझ्थिती मैं उसे वाक्ष करने ता लेकिन अब तुम यह सुनकर थायमं को बाँत दुख़ोता है कि 한कि ओर ला से जूट बोला कि और रास्ते से व impress किम्राइशं कुम्री में गली उस बहुत खुबसूरत हो तुम्हें किसी टाइब की मेकप भी जरूरत नहीं गोरिया उसका थैंक्स कहती है उसका ब्रेदर कहता है चाहे कुछ भी हो अपने आप पर विश्वास रखना तुम अपने आप ही कॉंफिडेंस फिल करोगी और ज्यादा ओवर्टिंक मत करो अब दो बरके एक बच चुके थे थाइम जू में सबका वेट करा था तभी कुरिया भी वहाँ पहुंच जाती है और उसे कहती है कहीं तुम फिर से मुस्पर गुस्षा तो कि मैं फिर रही हूँ थाई मैं देखता रह जाता है किमक्ए बहुत भी ब्यूटिफुल लग रही थी वह ताइम उसे रिपीट करता है और गुस्से में कहता है तुम चाहती क्या हो पता है मैं कितने देर से यहां हूं और अब तक कोई भी यहां नहीं आया गोरिया उसे सांध कराते हुए कहती है प्लीज इन चीजों के लिए मुझे माफ करना कैनिंग और उसका बॉइफेंड आते ह रहे हो तभी कैनिंग और उसका बॉइफेंड टैसला भी वहां आ जाते हैं टैसला उनका मजाग बनाते हुए कहता है तुम दोनों कौन सा गेम खेल रहे हो एक दूसरे को समझाने में लगे हो गोरिया तुम्हारा बॉइफेंड तो बहुत ही फनी दिखता है एक्चुली कै जो की जुरूरत नहीं अभी एंजॉय करने के टाइम है चलो अंदर चलते हैं वो कैनिंग को लेकर अंदर चला जाता है थाइम उसके बहुत हैरानी में और गुस्से में था लेकिन सिर्फ कोरिया के लिए वह वहां सान था गुरिया मन में सुंसती है पता नहीं अब यहां क झाने के कोसिश कर जाएं अब आगे हम देखते हैं चार जूर में और करूँज को देख रहे हैं और टेसला किसे ना किसी तरीके से थाइम को कई बार तो क्रविया और टॉड करने की कोसिश करता है और टाइम ऑपना गुस्सा कंट्रोल करते हुए झाल उसके सिर्फ करते अब गोरिया थाइम को soft toy दिखा कर उसका more ठीक करने की कोशिज करती है थाइम कहता है क्या तुम ये टोय खरीदना चाहती हो गोरिया कहती है ये बहुत ही expensive है मैं ये नहीं ले सकती थाइम कहता है कोई बात नहीं मैं तुम्हारी लिपी करूंगा तब ही वाँ फिर सिफ टैसला आ जाता है और उसे टीज करते वे कहता है क्या बात है लगता है तुम्हारे पास बहुत पैसा है किमना तुम पुरा का पुरा जू ही खरीद लो थाइम कहता है बिलकुल सही तुम बिलकुल ठीक कर रहे हो अब टैसला उस पर हसने लगता है कैनिंग जानती है कि उसका बॉइफिन थाइम को कितना चीर रहा है और थाइम बस कंडूल करे जा रहा है वो अब अपने बॉइफिन को वहां से लेकर जाने लगती है और कहती है डॉल्फिन सो स्टार्ट होने वाला है हम वहाँ जा रहे हैं उनके जाते ही थाइम आइसक्यूं को मसल देता है और सॉफट डाय पर अपना गुस्सा उतारते हुए कहता है देखो वो मुझे कितना टीज कर रहा है क्या वो सच में स्मार्ट है क्या मैं पागल हूँ मुझे बताओ गोरिया उस पर हसने लगती है और उसे सांथ करवाती है आगे वे रिवर साइड पर आते हैं वहाँ गोरिया थाइम से टैसला के लिए माफ़े मागती है और पूछती है वैसे तुम्हें आज यहां गूम कर कैसा लगा थाइम कहता है तुम्हें फ्रेंट्स अच्छे से देख कर बनाना चाहिए जैसे कि मैं तुम्हें फ्रेंट्स चूज करने नहीं आते वैसे अगर मैं टैसला को इगनोर करूँ तो आज का दिन बहुत अच्छा था मैं आज तक ऐसी जगें नहीं आया था गॉरिया उसे थैंक्स कहती है किनकि वो उसके लिए आज इतना असान थै उसने कोई भी फाइटिंग नहीं की थाइम कहता है थैंक्स की जरूरत नहीं मैं तो बस एक अच्छा बॉर्फेंट बनने की कोसिस कर रहा हूँ अब कॉरिया कहती है तुम्हें पता है ना मैं आज तक तुम्हारी गल्फेंट बनने के लिए नहीं मानी हूँ सो प्लीज अपने आपको हट करना बंद करो थाइम कहता है मुझे पता है अभी तुम्हारे दिल में मेरे लिए कुछ भी नहीं है मैं तुम्हारे जवाब का वेट करूंगा अब थाइम और गोरिया साथ में सैल्फी लेते हैं वे दोनों उससे में बहुत खुछ थे थाइम बार बार अपने कपलों की खुदी तारीफ कर रहा था और कहता है रैन ने सच मुछ में लिए बहुत ही अच्छी ट्रैस चूच की है उसकी चोईस बहुत अच्छी है ये सुनकर गोरिया को रैन की याद आने लगती है अब थाइम गोरिया को उसका फोन लोटाने ही वाला था जैसे वह कहता है गोरिया तुम्हारा फोन तब ही गोरिया कहती है अरे मुझे माफ करना वो फोन जरूर बस में रह गई होगी थाइम कहता है क्या सच में कहीं तुम किसी से मिली तो नहीं थी ना गोरिया उसे जूट बोल देती है कि मैं तो सोप से सीधा घर पर गई थी मैं कहीं भी नहीं रुकी थी और वैसे मेरे लिए दोबारा फोन मत करीदना मैं तुम्हें डिश्टब करना नहीं चाहती ये सब सुनकर तो थाइम का दिल टोट जाता है वो मन में सुनता है गोरिया इतना जूट कैसे बोल सकती है वो रैन के बारे में क्यों नहीं बता रही अब वो रैस्टरूम जाने लगता है वो बस गोरिया के बारे में सुनस रहा होता है रास्ते में टैसला अपने फ्रेंड से बात कर रहा था कि कैनिंग तो बहुत भोली भाली और पागल लड़की है वो मेरे टाइप की नहीं है मैं उसे कुछ दिन में ब्रेक अप कर नहीं वाला हूँ और एक लड़की है जो बहुत ही होट है वो उसकी फ्रेंड कोरिया है कास मैंने उसे पहले देखा होता सच में वो बहुत क्यूट है थाइम ये सब बात ही वहां सुन लेता है वो बहुत ही गुस्से में था अब टैसला फिर से उसे गुस्सा दिलाते हुए कहता है चलो एक डील करते हैं क्या मैं गुरिया को यूज कर सकता हूँ वैसे भी मुझे नहीं लगता तुम उसे प्यार करते हो तुम ज़रूर मेरी तरही हो जो इंजीदों से खेलता रहता है वैसे कि आप मैं गुरिया का बॉर्फर्ण बन जाओं ये सुनकर तो थाइम का गुस्सा साथ वे आसमान पर था वो अब टैसला को नहीं छोड़ता और उसे फाइटिंग करने लगता है फाइटिंग के आवाज सुनकर गुरिया वहाँ जल्दी से जाती है थाइम टैसला को कहता है तुमने गुरिया के बारे में ये सब कहने की हिम्मत कैसी की गुरिया सिफ मेरी है अब वहाँ कैनिंग और गुरिया पहुच चुकी थी वो दोनों को फाइटिंग करने से रोकते हैं और कैनिंग टैसला को संभालती है अब थाइम कोरिया को रिवर साइट बलाता है और उसे टैसला के हरकतों के बारे में बताता है लेकिन कोरिया उल्टा थाइम पर ही चिलानी लगती है कि तुम थोड़ी देर भी सांथ नहीं रह सकती टैसला तो कुछ भी बोलता रहता है उसकी तो आदत है दूसरों का मचाग बनाने का लेकिन तुम भी अपने आपको कंट्रोल नहीं कर सकती थाइम कहता है तुम्हें क्या रगता है मैं उसकी बातों को सुनता रहता तुम्हें पता भी है वो किस तरह का इंसान है अब कुरिया कहती है मैंने सोचा था कि तुम बदल गए हो लेकिन तुम अभी भी वही थाइम हो जो हमेसे दूसरों को टोर्चर करता है दूसरों को अपना गुलाम समझता है लेकिन मैं गलत समझती थी कुछ भी नहीं बदला मैं ऐसे इंसान से बहुत नफरत करती हूँ जो कुछ भी सॉल्ट करने के लिए फॉयलेंस करने लगते हैं फाइटिंग करने लगते हैं गोरे थाइम को संभालने की जिगे उसे बहुत डारती है उसे बुरा भला बोलती है जिसे थाइम को बहुत दुक होता है वह बहुत कुछ नहीं बोलता और चुप-चाप गुस्ए में वहां से चला जाता है गोरिया तो थाइम और कैनिंग दोनों के लिए दुखी थी किनकि थाइम अब उससे गुस्ता हो गया और कैनिंग का तो पता नहीं वो अब थाइम के कारण कितना दुखी होगी अब हम रैन को देखते हैं जिसके पास कोरियर से किसी ने कुछ भेज़ा है वो उसे देख रहा होता है अब हुँ गुरिया को देखते हैं जो थाइम के लिए कैनिंग से माफ़ी मागती है किनकि अब टैसला ने कैनिंग से ब्रेक अप कर लिया है टैसला का तो कैनिंग से ब्रेक अप का पहले से प्लैन था लेकिन अब सब थाइम को इसका जिमेदार समझ रहे है कैनिंग गुरिया से कहती है कोई बात नहीं इससे तुम क्यों दुकी हो ये सब थाइम के कारण हुआ है चिंता मत करो मैं थोड़े दिनों में ठीक हो जाऊंगी कैनिंग बेक अप के कारण बहुत ही दुकी थी और गुरिया भी कैनिंग के लिए बहुत सहर थी गुरिया की बाते सुनकर उसका ब्रदर पूछता है क्या सिस्मे थाइम ऐसा है वो इतना बुरा है लेकिन गुरिया कोई जवाब नहीं देती वो सॉफटर को थाइम समझ कर बार बार पुस्स करने लगती है जैसे उस टॉय का पिन उसके हाथ में लग जाता है और उसे हलकी सी चोट लग जाती है उदर थाइम कुरिया के कारण बहुत ही गुस्से में था वो गुस्से में वहाँ की चियर्स को फैकरा होता है उपर वाले रूम से टिया थाइम को देख रही होती है वो उसके लिए थोड़ी दुखी दिख रही थी कैविन मेथस थाइम को संभालने के कोसिस करते हैं और पूस्ते हैं तुम कोरिया को मनाने कब जा रही हो थाइम कहता है तुम्हें पता है वो कभी मेरी बात नहीं सुनती मैंने उसे कितना संजाया कोई बात नहीं वो क्या सोस्ती है सिर्फ वो ही गुस्ता कर सकती है मैं भी अब उससे बात नहीं करूंगा उसे खुद मुस्से माफी मागनी होगी तबी कैविन थाइम को पीछे से बुस करता है और उसे पानी में गिरा देता है कैविन मैं थस तो उन्हों उस पर बहुत थस रहे थे थाइम कहता है तुमने ये क्यों किया वे कहते हैं तुम्हें ठंडा करने के लिए इतने दिर से बस परिसानी में ही दिख रहे हो वैसे तुम्हें ही कुरिया को मनाना होगा थाइम कहता है बिलकुल नहीं वो मुझे मिनाने आएगी मैं उसे नहीं मनाऊंगा अब कैवन उसे समझाते हुए कहता है कि थाइम कई पर हमें सही होने पर भी डिलेसंशिप में जुकना पड़ता है रिस्तों में दरारे तो आती ही रहती है प्यार में सही या गलत नहीं करता दूसरों का समझने के लिए तुम्हें उसे बात कर नहीं होगी उधर रैन उस कोरियर के बॉक्स को ऑपन करता है जिसमें उसका स्कैच बुक होता है उसमें किसी ने कुछ लिखा था जिससे पढ़कर रैन बहुत इमोशनल हो जाता है उधर थाइम केविन के बास समझ करता है भले तूनों एक दुस्क्सा हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तुम दूनों एक दुस्छी से प्यार नहीं करते इससे पहले की देर हो जाकि गुरिया को मना लो उससे बात करो थाइम कहता है सच में तुम दोनों तो प्यार के स्पीज देने में माशर हो मुझे तो आज पता चला मैथस कहता है अब कभी भी गुरिया का कौल आए तो उसे सौरी कहना तभी थाइम का फॉन बजने लगता है केविन उसे कहता है जल कहां पर हो अब थाइम भून को नहीं चोड़ता वो अब दोनों को पानी में धका दे देता है और खुद भी पानी में कूच जाता है और तीनों वहां मैस्तिक करने लगते हैं अब टीया गुरिया को मैसेज करती है कि प्लेज थाइम से थोड़ा सा प्यार से बात करना उसके दिल के बाद समझने की कोसिस करो तीया थाइम के लिए थोड़ी चिंदा में थी उधर गुरिया घर पर उदास बैटी थी आगे अब वो स्कूल में होती है वहां वो देखती है कि एफ़र कोई भी मेंबर अभी कैंटेन में नहीं है आगे वो देखती है कि सारे स्टूड़ किसी निउस की बात कर रहे हैं वो थोड़ी कनफ्यूज हो जाती है अब कुरिया टीवी स्कीन पर एक निउस देखती है जिसे देखते ही वो बहुत सौक थी वो अब तेजी से दोड़ती हुए टैरिस पर जाने लगती है उधर थाइम केविन मेथस के सांथ खेल रहा था थ हाइम कुरिया से मिलने चला जाता है क्याउल मेथस्स में कहते हैं पता नहीं अब इनदों बीच क्या होगा अब केविन अपना फौन चेक करता है जिसमें वह वह भ い अक देखता है नियुज यह था कि मेरा फ्रेंस में किसी अकटर को डेट कर रही है उन दोनों को सांथ में काम करते हुए एक दूसरे से प्यार हो गया निउस देखकर तो केविन मैथस भी पर रिसान हो जाते हैं वे अब समझ जाते हैं कि रैन फ्रेंज से आने के बाद इतना बदला बदला सा क्यूं है वे उसे कॉल करते हैं लेकिन उसका फोन बन था अब हम कुरिया को देखते हैं वो रैन के पास जाती है रैन की आखे रोने के कारण काफी सूज गई थी वो बहुत ही जार था अब गोरिया उसे माफी मांगते हुए कहती है मैंने बहुत बड़ी गल्दी कर दी तुम यह सब पहले से जानते थे मुझे तुम्हें फ्रेंच जाने के लिए नहीं कहना चाह में उसके काफी पास आ चुका हूं लेकिन लास में मुझे हैसा दुनिया और मेरी दुनिया बूरी तरह अलग है वो बहुत आगे जा चुकी है सच में किसी ने सही का है अगर अब किसी से बे इंतहा प्यार करते हो तो इसका मतलब यह नहीं कि सच में आपका प्यार आपको मिल जाए वो आपके लाinek में आजाए प्यार कभी भी एक तरफ होने से फूरा नहीं होता ये कहते हैं रेन बहुत ही इमोशनल हो चुका था और गोरिया भी उसके लिए बहुत दुकी थी आगे रेन कहता है मुझे पता चल गया था कि मीरा के लाइफ में कोई और आ चुका है इसलिए मैंने उसके लाइफ से बाहर जाने का डिशाइड कर लिया सच बहुत करवा होता है लेकिन मैं इस बास से खुस हूँ कि मीरा अपनी लाइफ में बहुत खुस है उसको मुझे भी अच्छा इनसान मिला है गोरिया कहती है क्या पता ये मिसनर रफ्रेनिंग भी हो सकती है तुम्हें उसे एक बार बात करनी चाहिए रेन कहता है नहीं इस बार मैं गलत नहीं हूँ यह हम रेन की डायरी की लाश पेज में देखते हैं जिसमें लिखा था मुझे उमीद है तुम्हारी लाइफ में मुझे भी ज्यादा बैटर इनसान आएगा जो तुमसे बहुत प्यार करेगा दरसल फ्रेंस में जाने के बाद रेन को एहसास हुआ कि मीरा उसे कितनी अलग है वो वहाँ देखता है कि मीरा आप किसी और को लाइक करने लगी है और वो हमेंसे अपने काम में लगी रहती है और इसलिए रेन ने मीरा को बोलने का डिसाइड कर लिया और थाइलेंड आते हुए, रैन ने अपना स्केच बुक मीरा के रूम में ही छोड़ दिया था, जिसमें मीरा नहीं ये लिखा था, कि तुम्हारी लाइफ में मुझसे भी अच्छा इंसान जरूर आएगा, और मीरा नहीं ये स्केच बुक रैन को कोरियर से भेजा था, अब अईसा क्यों कह रहे हो, तुम बेकार नहीं हो, तुम बहुत ही कीमती हो, तुम्हें एक इंसान ने reject कर दिया तो क्या हुआ, तुम अपने आपको worthless क्यों समझ रहे हो, तुम्हें पता भी है, तुम मेरे लिए कितने precious हो, अगर उस दिन तुम मेरी help नहीं करती, तो मुझे कि बाकि सब भी तुमसे प्यार नहीं करते कोई तुम्हे कुछ भी कहे लेकिन तुम मेरे लिए बहुत ही कीमती हो इसलिए प्लेज तुम्हे तुम्हे दुवारा मत कहना कि तुम्हे एक बिकार इनसान हो कोईया वहां रैन के लिए बहुत रोती है वो रैन के लिए बहुत दुकी थी वो अपने सारे फिलिंग्स वहाँ उसे कह देती है रैन उसे गले से लगा लेता है और कहता है वैसे तुम मुझे संभालने आई थी लेकिन मेरे कारण अभी खुदी रोने लगी अब रैन उसे संभालता है और चुप कराता है वहाँ दोनों एक दूसरे को संभाल रहे होते हैं कि दोना ही बहुत दुकी हैं आगे हम थाइम की मॉम को देखते हैं जिनके हाथों में टूलिफ लार होता है वहाँ के मैनेजर उनसे कहते हैं आपके हाथों में टूलिफ लगता है आप अपना फर्स लव नहीं भूली उसके मॉम कहती है नहीं सब बच ट्यूलिफ लार के एक ही साइड को देखते हैं कि ये फर्स लव प्यार का सिंबल है लेकिन तुम्हें ट्यूलिफ का दूसरा साइड पता है अगर प्यार पुरा ना हो दिल तूट जाए तो क्या होता है तो ये जैलिसी में नफरत में और भी डेंजरस बन जाता है ये प्यार के जुनून में कुछ भी करवा सकता है एक रात में सब कुछ बदल जाता है और इसलिए चेंजिस मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है थाइम के मौम अब गोरिया और थाइम पर कड़ी नजर रख रही थी उनके पास उनकी पलपल की ख़बर थी और वो चाहती है इससे पहले की थाइम गोरिया के प्यार में बहुत आगे चला जाए वो थाइम को रोक ले गोरिया को उससे दूर कर दे किकि प्यार कुछ भी करवा सकता है उधर हम थाइम को देखते हैं जो टारेट्ट पर होता है वह रैन और कुरिया को साहत में देख लेता है वो बहुत ही जैलिस और गुस्थे में दिख रहा था अब पता नहीं थाइम गुस्थे में क्या करेगा किंकि वो गुरिया को किसी और के साथ नहीं देख सकता अब आगे क्या होगा नेक्स पार्ट में देखेंगे वीडियो कैसी लगी कमेंड में जुरूर बताना और वीडियो अच्छे लगी होते चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जुरूर करें